नागरिक अधिकार संद्रक्षन अधिनियम उन्ने सो पच्पन हम और आप हम सभी आजादी और समान अधिकारों की हगदार हैं हम सभी को आजाद आबुहवा में सास लेने का अधिकार है हमारे इन अधिकारों की नुमाइंदिगी करता है हमारा सम्विधान और हमारे समयदान की मूल भाफना है जीओ और जीने दो उसकी नजर में सभी नागरिक समान है पर इस आदर्श विचार को कानूनी जामा भी तो पहना ना था लेहाजा नागरिक अधिकार संडरक्षन अधिनियम लाया गया तो चलिए चलते हैं साल 1955 में और इस अधिनियम के प्रावधानों को समझते हैं पहले इसका नाम अस प्रश्चता अधिनियम 1955 था ये एक जून 1955 में प्रभावी हुआ था अप्रेल 1965 में गठित इलाया पेरुबल समिती की सिफारशों के आधार पर 1976 में इसमें संशोधन किये गए और इसका नाम बदल कर नागरिक अधिकार संद्रक्षन अधिनियम 1955 कर दिया गया था संशोधित अधिनियम 19 नवंबर 1976 से प्रभावी हुआ था अधिनियम के शीशक में बदलाव से ही आप समझ सकते हैं कि इसका उतेश्य दोशियों को तंडित करने के साथ साथ नागरिक अधिकारों को संद्रक्षन देना भी है इस अतिनियम के तहट अस्प्रिश्टा को परिभाशित करते हुए कहा गया है कि यदि कोई व्यक्ती अस्प्रिश्टा को प्रतक्ष या अप्रतक्ष रूप से प्रचारित करता है या इसके किसी भी रूप को बढ़ावा देता है तो वो दोशी माना जाएगा इतना ही नहीं कोई व्यक्ति एतिहासिक दार्शने या धार्मेक अधार पर अस्प्रिश्टा यानि छुवा जूत को बढ़ावा देता है तो उसको भी दोशी माना जाएगा और हाँ जाती विवस्ता की किसी भी गलत परंपरा को बढ़ावा देना भी जुर्म है अधिनियम के अनुसार किसी को भी अस्प्रिश्य होने के अधार पर किसी सारजने के स्थल पर प्रवेश करने से रोका नहीं जा सकता इतना ही नहीं ये अधिनियम पूजा या प्रात्ना करने के उतेश से पवित्र दालाबों, कुओं, जर्नों, नदी, पोखर या अन्य जल्स दोतों के प्रयोग के लिए समान अनुमती और अधिकार देता है नागरिक अधिकार संरक्षन अधिनियम 1955 का लक्ष अस्प्रिश्टा की प्रधा को खत्म करना था इसकी धारा दीन से लेकर 7A अस्प्रिश्टा के अधार पर अपरात को परिभाशित करती है और दोशियों के लिए सजा का निधारन करती है इसमें सार्चनिक पूजा स्थलों में प्रवेश करने से रोखना या पवित्र जल संसाधनों के उपयोग से रोखना धारा 3 के तहद आता है किसी भी दुकान सार्चनिक पूजनाले, होटल, सार्चनिक मनुरंजन, शम्षान भूमी तक पहुँच से वंचित करना धारा 4 के तहद आता है किसी भी अस्पताल और सथाले, शाक्षनिक संस्थानों वगेरा में प्रवेश से इंकार करना धारा 5 के तहद आता है माल बेशने और सिवाएं देने से इंकार करना धारा 6 के तहद आता है चोट पहुचाना या अफमान करना धारा 7 के तहद आता है अश्प्रिस्ता के अधार पर किसी भी वेक्ति को शव को हटाने या जाडू लगाने जैसे कामों को करने पर बजबूर करना धारा साथ एके दहत आता है अश्पर को शवक्राइब साथ नाडूर को शवक्राइब साथ नाडूर किसी अध्याव लगाने पर प्रॉद पर एक उड़ाने ड्याड बजब आता है